नमस्कार दोस्तों, Exam Hacker चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम लोग UPPCS geography optional के जो 2019 में क्वेश्चन पूछे गए थे उसको हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं। अभी तक दोस्तों हम लोग जियोमॉर्फोलॉजी, क्लाइमेटोलॉजी, ओशियनोग्राफी, बायोजियोग्राफी के सारे क्वेश्चन जो पूछे गए थे 2019 में उसको हम लोग स्टडी कर चुके हैं और एक इन्वायरमेंटल Geography से भी जो क्वेश्चन पूछा गया था उसको भी हम लोग डिस्कशन कर चुके थे। आज जो हम लोग डिस्कशन करेंगे ये फिजिकल Geography का जो क्वेश्चन है उसका लास्ट क्वेश्चन है और ये किससे आप रिलेट कर सकते हैं, इन्वायरमेंटल Geography से इस क्वेश्चन को रिलेट कर सकते हैं। तो देखते हैं दोस्तों आज का क्वेश्चन क्या है। आज का प्रश्न है, briefly describe the tropical rain forest biome of the world. संसार के उष्णकटिबंधीय वर्षा वन biome या जैव, जैव क्षेत्र का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। दोस्तों 10 नंबर का क्वेश्चन है जो 2019 UPPSC में पूछ लिया, पूछा गया था और इसमें संक्षिप्त वर्णन करना है किसका, tropical rain forest biome का, उष्णकटिबंधीय वर्षा वन biome जैव क्षेत्र का। तो दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा कि किसी भी क्वेश्चन में तीन पार्ट होते हैं, इंट्रोडक्शन, बॉडी और कंक्लूजन। तो इंट्रोडक्शन में यहाँ पे आप किसका इंट्रोडक्शन बताएंगे, आप biome का इंट्रोडक्शन बताएंगे कि biome होती क्या है और biome के टाइप्स क्या हैं और उस टाइप्स में tropical rain forest biome कहाँ पे लाई करता है और फिर tropical forest biome का बॉडी में आप डिस्क्रिप्शन दें-, डिस्क्रिप्शन देंगे कि उनका डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, क्या कैरेक्टरिस्टिक है, सॉइल क्या पाए जाते हैं, क्लाइमेट क्या पाए जाते हैं, वहाँ पे फ्लोरा और फौना क्या होते हैं। तो ये सारे बॉडी पार्ट में लिखेंगे, फिर एक दो लाइन का आप कंक्लूजन यहाँ पे लिख सकते हैं। तो देख लें दोस्तों इस क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ कीवर्ड्स क्या हैं, जैसे क्लाइमेट कीवर्ड्स हैं, सॉइल कीवर्ड्स हैं, रेन फॉरेस्ट हैं, प्रेसिपिटेशन है, distribution of tropical rain forest हैं। तो ये सारे कीवर्ड्स हैं जो आपको tropical rain forest से रिलेट करते हैं। तो इसका आंसर भी हम लोग देख लेते हैं। आंसर में सबसे पहले पार्ट में जैसा कि हम लोग देखे थे कि सबसे पहले हम लोग biome का इंट्रोडक्शन देंगे कि biome होती क्या है। तो दोस्तों biome, आ, आप कहाँ पे लाई करते, मान लो एक, आ, लाइफ सिस्टम का हायरार्की है, यानी कि लाइफ का हायरार्की आप देखोगे सबसे पहले एटॉम, सबसे छोटा एटॉम होता है, उसके बाद सेल होता है, या अपनी बॉडी के सबसे सूक्ष्म आप बोल सकते हो सेल से बनी होती है, सेल होती है। फिर टिश्यूज होते हैं, फिर टिश्यूज के ऊपर आती हैं तो बॉडी बनती है, बॉडी से ऊपर आते हैं तो ऑर्गेनिज्म बनते हैं, फिर ऑर्गेनिज्म से ऊपर आते हैं तो क्या बोलते हैं आप, पॉपुलेशन बनते हैं, पॉपुलेशन से ऊपर कम्युनिटी बनती है, कम्युनिटी से ऊपर आप आओगे तो इकोसिस्टम बनते हैं, जो पिछले क्वेश्चन में हम लोग डिस्कस किए थे। फिर इकोसिस्टम से ऊपर आओगे तो biome होते हैं और biome से ऊपर आओगे तो बायोस्फीयर होते हैं, यानी कि बायोस्फीयर का पार्ट है biome. अपने जो अर्थ में बायोस्फीयर है, एटमॉस्फेयर है और हाइड्रोस्फीयर है, लिथोस्फीयर है, और उस बायोस्फीयर का जो पार्ट होता है वो होता है बायोम। तो यहाँ पे ऐसे भी कुछ आप डिफाइन कर सकते हैं कि बायोम होता क्या है। अभी आपको पता चलेगा बायोम कहाँ पर रिलाई करता है कि बायो क्या है, बायोम क्या है, बायोस्फीयर का एक पार्ट है। लेकिन अदर वे में आप डिफिनेशन ऐसे दे सकते हैं कि बायोम क्या होती है, एक प्लांट और एनिमल की कम्युनिटी होती है जो कवर करती है लार्ज जियोग्राफिकल एरिया में। यानी कि आप बायोस्फीयर के देखो तो बायोस्फीयर पूरे अर्थ का पार्ट होता है जहाँ पे लाइफ एग्जिस्ट करती है। लेकिन बायोम क्या होती है, एक लार्जर जियोग्राफिक एरिया को रिप्रेजेंट करता है जिसमें प्लांट्स और एनिमल कम्युनिटी होती है। और boundary of different biome determine की जाती है मेनली क्लाइमेट के द्वारा, यानी डिफरेंट क्लाइमेट में डिफरेंट बायोम होते हैं। ऐसा सिर्फ हम लोग जनरलाइज करने के लिए यहाँ पे बाउंड्री बनाते हैं। बायोम का बाउंड्री क्या होती है, क्लाइमेटिक बेसिस पे बाउंड्री कर सकते हैं। तो बायोम की क्लासिफिकेशन देखें, मेजर बायोम जो होती है वर्ल्ड का, जैसे forest biome, grassland biome, desert biome, tundra biome. अब देखो यहाँ पे बायोम हम लोग देखिए पार्ट देख लिए। अब फॉरेस्ट बायोम में भी बहुत सारे पार्ट हैं फॉरेस्ट बायोम का। तो tropical rain forest biome होती है, डेसिडियस फॉरेस्ट बायोम होती है, टेम्परेट फॉरेस्ट बायोम, बायोम होती है और मेडिटेरियन फॉरेस्ट बायोम होती है, कैनिफोरस या टाइगा या बोरियल फॉरेस्ट बायोम होती है। लेकिन आज के क्वेश्चन में tropical rain forest biome का के बारे में संक्षिप्त विवरण देने को बोला है। तो इंट्रोडक्शन पार्ट में आप ऐसे बता सकते हैं कि tropical rain forest किस बायोम के अंदर है। आप यहाँ पे और बायोम का डिफिनेशन आप बताएंगे इंट्रोडक्शन में। फिर देखो दोस्तों, जो मेन पूछा गया है tropical rain forest में, तो उसका हम लोग संक्षिप्त विवरण देते हैं। तो tropical rain forest जो सिक्स परसेंट अपनी अर्थ की जो सरफेस या लिथोस्फीयर है, लिथोस्फीयर का six percent tropical rain forest पाया जाता है सिक्स परसेंट में। और इसका डिस्ट्रीब्यूशन आप देखोगे तो टेन डिग्री नॉर्थ और टेन डिग्री साउथ के जो लैटिट्यूड हैं, यानी इक्वेटियर, इक्वेटोरियल के पास यहाँ पे tropical rain forest पाया जाता है। सब जगह नहीं मिलता है, वो हमें देखेंगे मैप में कहाँ कहाँ tropical rain forest मिलते हैं। लेकिन आप यहाँ पे देख लो six degree, ten degree north और टेन डिग्री साउथ के बीच में tropical rain forest biome पाया जाता है और पूरे अर्थ के सरफेस का सिक्स परसेंट ये कंप्राइज करता है tropical rain forest. फिर देख लेते हैं कंट्रीज़ की बात करें तो साउथ अफ्रीका में कौन कौन से कंट्रीज पाए जाते हैं, जैसे ब्राज़ील, वेनेजुएला, कोलंबिया और पेरू। ये क्या है, मतलब ज़्यादातर जो पाए जाते हैं tropical rain forest इस कंट्रीज पाए जाते हैं, छोटे मोटे को यहाँ पे इंक्लूड नहीं किया है। फिर अफ्रीका में आप देखोगे Congo, Angola, Zambia, Uganda, Madagascar, इसमें आपको tropical rain forest मिलेंगे। और ये सारे कंट्री टेन डिग्री नॉर्थ और टेन डिग्री साउथ के बीच में यहाँ पे इनकी बाउंड्री मिलती है। फिर देखो न्यू गिनिया में पाए जाते हैं थोड़ा सा और बहुत छोटा सा पार्ट ऑस्ट्रेलिया में मिलता है, लेकिन लार्जर पार्ट आपको इंडोनेशिया में मिलेगा। इंडिया में देखो वेस्टर्न घाट, अंडमान निकोबार द्वीप और लक्षद्वीप में आपको देखने को मिलेंगे। फिर म्यांमार में देखने को मिलेगा, श्रीलंका में। तो यहाँ पे tropical rain forest का डिस्ट्रीब्यूशन किस किस कंट्री में है। अब एक मैप आप यदि बना के दिखाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा वैल्यू एडिशन हो जाता है। तो tropical rain forest का यदि आप मैप देखेंगे तो इक्वेटोरियल के, के रीजन में पाया जाता है tropical rain forest. और इक्वेटोरियल में जो जो कंट्रीज हैं जहाँ पे वर्षा बहुत ज़्यादा होती है वहाँ पे पाए जाते हैं, जैसे यहाँ पे ब्राज़ील और यहाँ पे जो कंट्रीज मेंशन किए तो वहाँ पे छोटे छोटे पार्ट हैं तो वो भी आप दिखा सकते हैं। फिर यहाँ पे अफ्रीका के जो कंट्रीज हैं मेडागास्कर, इंडिया और न्यू गिनिया, इंडोनेशिया और ऑस्ट्रेलिया, तो यहाँ पे tropical rain forest पाया जाता है, तो इसको आप मैप के थ्रू दिखा सकते हैं। तो अभी हम लोग डिस्ट्रीब्यूशन और कितने एरिया में है, किस किस कंट्रीज में है, उसको हम लोग यहाँ पे संक्षिप्त विवरण दिए tropical rain forest का। कुछ कैरेक्टरिस्टिक देख लेते हैं, जैसे क्लाइमेट। तो क्लाइमेट हाई प्रेसिपिटेशन और हाई टेम्परेचर होता है। तो कोपेन की क्लासिफिकेशन आप देखें तो कैटेगरी ए एफ में रखा है। ए एफ का मतलब है यहाँ पे कि ट्रॉपिकल क्लाइमेट है और एफ का मतलब है कि बारह महीने वर्षा होती है। तो हाई प्रेसिपिटेशन और हाई टेम्परेचर पाई जाती है tropical rain forest में, ऐसी क्लाइमेट है। टेम्परेचर की बात करें तो बीस से पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड होती है थ्रू आउट ईयर, और ये क्या इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड है, इसका मतलब है यहाँ पे विंटर नहीं होती है, ठीक है, हमेशा बारह महीने बीस से पच्चीस डिग्री के टेम्परेचर वहाँ पे मिलती है। प्रेसिपिटेशन देखें तो पूरे अर्थ में सबसे हाईएस्ट होती है tropical rain forest में। अब देखो सॉइल की बात करें तो सॉइल यहाँ पे एसिडिक होता है जनरली और फर्टिलिटी की कमी होता है। यहाँ पे आप बोल सकते हो लेटराइट सॉइल पाए जाते हैं। लेटराइट सॉइल हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, लेटराइजेशन प्रोसेस से बनती है, जहाँ पे हाई प्रेसिपिटेशन और हाई रेनफॉल होती है। देखो लेटराइट सॉइल होंगी तो क्या होंगी, वहाँ पे हाई प्रेसिपिटेशन होगा, तो हाई प्रेसिपिटेशन होने के चलते क्या होता है कि जो वहाँ पे मिनरल्स होते हैं वो लीच कर जाते हैं लोअर, लोअर प्रोफाइल में, यानी कि मान लो वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन देखो उसको प्रोफाइल बोलते हैं सॉइल की, तो अपर लेयर में न्यूट्रिएंट्स जो मिनरल्स होते हैं, न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो लीच कर जाते हैं लोअर लेयर में। इसलिए जो सॉइल होती है tropical rain forest में अपर लेयर में फर्टिलिटी नहीं होती है, फर्टिलाइज नहीं होती है, लेकिन लोअर लेयर में हाईली फर्टिलाइज होती है क्योंकि लीच किया हुआ लोअर लेयर में सेटल हो जाता है। इसलिए यहाँ पे आप देखोगे जो बड़े पेड़ होते हैं, बड़े-बड़े पेड़ होते हैं tropical rain forest में पाए जाते हैं और छोटे पेड़ नहीं मिलते हैं tropical rain forest में। और देखो ऑर्गेनिक मटेरियल या ह्यूमस की भी वहाँ पे कमी होती है उसके सॉइल में। ऐसा क्यों? क्योंकि हाई टेम्परेचर और हाई प्रेसिपिटेशन होता है वहाँ पे, तो बैक्टीरिया और डीकम्पोजिशन रेट बहुत ही ज़्यादा होती है। अब देखो वहाँ पे कोई मान लो बड़े पेड़ के जो पत्ते गिरे हैं तो जैसे ही गिरते हैं तो वहाँ पे बैक्टीरिया और डिकम्पोजिशन होती है, उसको तुरंत ही खा जाती है। तुरंत ही खा जाएगी तो वहाँ पे क्या है, ह्यूमस कम होगा और जो ह्यूमस बचा भी रहता है वो भी प्रेसिपिटेशन से बह जाता है। तो आप देख सकते हो कि एसिडिक होती है, पुअर इन न्यूट्रिएंट्स होते हैं और ह्यूमस की क्वांटिटी भी बहुत कम होती है, ना कि बराबर होती है सॉइल में। और अपर लेयर इनफर्टाइल होती है लेकिन लोअर लेयर फर्टाइल होती है, इसलिए बड़े पेड़ वहाँ पे उगते हैं। अब देखो फ्लोरा और फौना की बात करें तो tropical rain forest में मल्टी लेयर कैनोपी टॉल बहुत ज़्यादा लंबे ट्री होते हैं जो एक सौ बीस फीट के भी लंबे होते हैं पेड़। तो इतनी ज़्यादा फ्लोरा एंड फौना पाई जाती है और बहुत ही डाइवर्स यहाँ पे प्लांट्स और एनिमल के देखने को मिलते हैं क्योंकि प्रेसिपिटेशन और टेम्परेचर दोनों ही होती है। और कलरफुल बर्ड्स देखने को मिलेंगे, इंसेक्ट, एनिमल, बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी यहाँ पे देखने को मिलती है tropical rain forest में। तेरह दोस्तों आई होप यहाँ पे इतना सफिशिएंट होगा जो पूछा गया था क्वेश्चन में। तो कैरेक्टरिस्टिक में सॉइल के बारे में, फ्लोरा फाउना के बारे में, प्रेसिपिटेशन, टेम्परेचर, क्लाइमेट के बारे में आप लिख सकते हैं। और डिस्ट्रीब्यूशन में एक मैप दिखा के आप दिखा सकते हैं कि टेन डिग्री नॉर्थ और टेन डिग्री साउथ के बीच में जहाँ पे हाई टेम्परेचर और हाई प्रेसिपिटेशन होता है वहाँ पे tropical rain forest पाते हैं, मिलते हैं। और ये पूरे अर्थ में का सरफेस के सिक्स डिग्री सिक्स परसेंट कंप्राइज करता है। तो ये सारे कैरेक्टरिस्टिक लिख सकते हैं। और बायोम के बारे में आप इंट्रोडक्शन में लिखेंगे कि बायोम का टाइप क्या होती है, बायोम क्या होते हैं। तो इस क्वेश्चन में बस इतना ही दोस्तों। आई होप आपको क्वेश्चन पसंद आया, आंसर पसंद आया होगा। यदि इस क्वेश्चन से रिलेटेड कोई भी आंसर में कोई पॉइंट यदि छूट गया हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना और आंसर कैसा लगा इसको भी आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.